Hello Friends, अगर आप AdWord यूज़ करते हैं और आपको ऐसा इशू आ रहा है जिसकी पज़ेसे आपकी इंप्रेशन नहीं हो पा रहे हैं, व्यूज नहीं आपा रहे हैं, एवरेस से पीसी नहीं आपा रहे हैं, कॉस्ट नहीं आपा रहे हैं, कट नहीं पा रहे हैं, तो उसके लिए करना क्या होगा, तो ऐसे problem या ऐसे issue के लिए हम आज इस वीडियो को आपके लिए especially बनाए हैं, अगर आपको इस तरह का कोई issue है, तो इस channel को कर लिए subscribe, क्योंकि आपको यहाँ पे मिलने वाला है आपके problem का solution, तो जी हाँ, सुरुआत करते हैं इस वीडियो के साथ, तो इस में आपसे यह देखिएगा, कि सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए, कि help की एक button है, उस पे आपको contact us पे जाना है, यहाँ पे आप देख पा रहे है, contact us, इस contest us में जैसे ही आप जाएंगे, तो आप यहाँ पे देख पाएंगे, कि side में एक pop-up menu open होगा, और इस pop-up menu को तब से पहले यह शो करना है, कि अपना ads run नहीं हो रहा है, इसके लिए अपर लोग यहाँ पे अभी देखेंगे, कि किस तरह से अपर लोग इसको perform करते हैं, मैं wifi connection पे आजाता हूं, data slow है थोड़ा, यह देखिए, अब हम यहाँ पे इसको लिखेंगे, कि ads not running, ओके, जैसी हमने लिखा ads not running और next किया, तो यहाँ पे अपने को एक automatically keyword आएगा, कि ads not running, तो हमको यहाँ पे ads not running में click करना है, और देन उसके बाद next step को choose करना है, जैसी हम next step को choose करेंगे, तो यहाँ पे देखिए, case in process, automatically यहाँ पे हमको दिख रहा है, कि जो case है, वो process में है, ads not running का, अगर for the example, आप यहाँ पे next step करेंगे, उसके बाद आपको कुछ चूज नहीं करना है, next step कर देना है, then जाके आपको यहाँ पे email दिखेगा, जैसे ही आप email पे click करेंगे, तो आपको यहाँ पे क्या-क्याची इसका ध्यान देना है, वो ध्यान दीजेगा आप, यहाँ पे contact name, यहाँ पे account email id, contact email id, campaign name आपको पूरा लिखना है, उसके बाद ad group name पूरा लिखना है, keyword used to search ad, यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं अभी, और google domain, जैसे की for the example, youtube use कर रहा है, youtube की website का promotion कर रहा है, तो youtube उसके बाद starting date कप से है, और ending date कप से है, और यहाँ पे आप अपनी summary लिख दीजे, उसके बाद email में कर दीजे, और उसके बाद support email के लिए yes कर दीजे, then उसके बाद finally आपको यहाँ पे नीचे आना है, और submit की button दवाना है, जैसी आप submit की button दवाएंगे, तो 24 hours के अंदर वो आपके question का reply देंगे, और आपका impression चालू हो जाएगा, फिर उसके बाद आपको अगर किसी भी तरह का कोई issue होगा, तो वो आपको suggest करेंगे, और अगर issue नहीं है, तो वो आपका यहाँ पे ads चालू हो जाएगा, और आपके impressions आना start हो जाएगे, और views आना चालू हो जाएगे, तो यह वीडियो अगर आपको छोटा सा पसंद आया, तो आप जरूर हमारे channel को कर लिए subscribe, और किसी भी तरह की कोई question या query हो, तो निचे comment में जरूर तक ही मैं आपके reply का जवाब दे सकूँ, तो मैं मिलता हूँ next वीडियो के साथ, something new रहेगा उस वीडियो पे, अगर आप से कोई question या query related है, तो मैं और वीडियो आपके लिए क्रेट कर दूँगा, वो आपके लिए और easy हो जाएगा, तब तक दीजे इजाजत, बाई बाई तक थे किर.